हेलो गाईज, सब्सक्राइब करें रहा स्पिज्व लोगियोटिव चैनल और बेल आइकन प्रेस करें हमारी नही नही रैसीपिस देखने के लिए आज हम आपके साथ शेर कर रहे हैं कमल ककडी की स्यांदार सबजी, स्वादिस्ट सबजी कि आप सबजी तो बनाते होंगे पर इस तरह की स्वादिस्ट सबजी आपने नहीं काई होगी तो जरूर बनाईएगा यह स्वाद और सिहत से भरपूर होती है, खाने में सबको बहुत पसंद आईती है और बहुत अच्छी फैंटास्टिक सबजी बनती है तो चले इसे बनाना सुरू करते हैं, हमारी वीडियो आपको पसंद आई तो लाइक करना, शेर करना इसके लिए देखें मैंने लिया यह कमल ककड़ी इसको लोटस भी बोलते हैं और कस्मीर में इसको नद्रू यखनी भी बोलते हैं तो कुछ भी नाम से आप इसको बुला सकते हैं, वैसे यह यहां पे हमारे यहां कमल ककड़ी के नाम से famous है और बहुत अच्छी सबजी इसकी बनती है और सेहत से भर पूर है तो मैंने इसको छील करके इस तरह से इसको तोड लिया है, अब इसके बाद में हम सबसे पहले इसको बोल करेंगे तो एक मैंने पतीली के अंदर थोड़ा पानी डाल दिया है और इसके अंदर थोड़ा सा नमक डाल देंगे जब पानी में उबाल आएगा तो हम अपनी सारी कमल ककड़ी जो हमने तोड़ करके रखे इसके अंदर बोल होने के लिए रख देंगे लगपक चार से पाँच मिनट तक मैं इसको बोल करूँगी नमक के साथ बोल करने से इसके अंदर जो होल्स के अंदर कोई होता है वो भी निकल जाता है और ये बहुत ही soft भी हो जाती है और tasty भी बनती है तो आप जरूर इसको इस तरह से boil करके बनाएगा बहुत ही अच्छी बनती है तो पाँच मिनट तक मैंने इसको बोईल कर लिया था उसके बाद में पाँच मिनट रिष्ट दिया और फिर इसको इसको इस तरह से निकाल दिया है अब हमारी कमल ककड़ी बोईल करके तयार हो गई है तो चलिए मसाला तयार करते हैं मसाले के लिए देखिए मैंने गेज पे कुकर टिका दिया और इसके अंदर मैं एक बड़ा चमस तेल डाल देती हूँ जैसे ही तेल थोड़ा गरम हो जाएगा हम इसके अंदर जीरा तड़का लेंगे जीरा तड़कने के बाद आपके पास तेज पता हो तो वो डाल सकते हो हिंग पाउडर हो तो वो भी डाल सकते हो मैंने यहाँ पे लूंग एलाईची और दालचीनी का टुकड़ा डाल दिया है और थोड़ा सा मैंने इसके अंदर जाइफल को ग्रेट करके डाल दिया है इसके बाद मैंने सुखे मसाले डालने के बाद मैंने थोड़े से प्याज बारिक कटीवे डाल दिया है इनको अच्छे से एक मिनट के लिए भून लिया है अब मैं इसके अंदर अद्रक और लसुन का पेस्ट डाल देती हूँ जो कि मैंने कद्दुकस करके यानि ग्रेट करके रखा हुआ है तो ये अद्रक और लसुन का पेस्ट भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे एक मिनट के लिए जब अच्छे से फ्राई हो जाएंगे तो हम इसके अंदर मसाला डाल देंगे हल्दी पाउडर लाल मिर्च का पाउडर दोनों को अच्छे से फ्राई करने के बाद आप बारी कटेवी टमाटर डाल दीजिए तो मैं यहां पे एक बड़ा स्टमाटर लिया था में इसको बारीक बारीक कट लिया अब इसको ओल मेहीं पकने देंगे ध्यान रखना अभी तक आपको पानी बिल्कुल भी णहीं डेलना है इसको ओल मेहीं बिल्कुल सिम गेज पे आपको पकाना है, तीन से चार मिनट पकाने के बाद में देखिए अच्छा सा मसाला त्यार हो चुका और खुश्बू भी बहुत बहतरी ना रही है, अभी अमने नमक का इस्तिमाल नहीं कि आप देख सकते हो, आपको पता हो का नमक और धनिया पाउडर अभी हमने नहीं डालना है, तो यहां पर घरम साला डाल सकते हो, पर यहां पर ज़रूरत बिल्कुल नहीं होगी, क्योंकि लोगों की लाइसी और दाल चेनी का जो मिस्त्रन का जो खुश्बू आ रहा ना वो अलग है, इसकी महक कुछ अलग है, तो यहां पर मैं धन नमक डाल देंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे, अब हमने जो बॉल की होई कमल कक्रिया वही इसके अंदर डाल देंगे, और तेल में ही एक से दो मिनदर तक अच्छे से चलाते लिए पकाएंगे, क्योंकि अब तेल के अंदर जो पानी था जो नमी थी ना वहर जाने तो बारिक कटा हुआ हरा धनिया डाल देजिए इसको भी एक मुनट के लिए आप अच्छे से पकाईए कुक होने दिजिए तेल में जो सबजियों का जो टेस्ट आएगा अभी कुक होने पर वो अलग ही होता है बेतर ही होता है इसके बाद आपको डालना है पानी तो यहां प क्यों क्यों कि हमारी कमल ककड़ी भी काफी सूफ्ट हो चुक है और हमारी जो ग्रेवी थी जो सबजिया थी अच्छे से पकी हुई है तो दो से तेन मिनट में आपकी सबजी तयार हो जाएगी तो आप देखे इसको थोड़ा सा ठंडा कर लिए मैंने आप मैं इसको निकाल तो आप देख सकते हो कितनी मसालेदार हमारी कमल ककड़ी की सबजी तयार हो गई है आप जरूर बनाएगा इस तरह से एक बार बार बनाएंगे जो हमने तेल के अंदर इसको पहले पकाया ना सारी सबजियों को मसाले को और कमल ककड़ी को इसे हमारी सबजी का टेस्ट बहु सारे अनमोल टिप्स इसके अंदर भरेवी हैं, सेहत का खजाना है, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक